हे एवरीवन, मैं हूँ सावित्री और आप देख रहे हैं RadhaKi Rasoibysjs। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ बंद गोभी के बहुत ही स्वादिष्ट पराठे की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, इसके साथ आपको ऐसी सीक्रेट चीज़ इसमें डालना बताएंगे जिससे आपको पराठा बनाना बिल्कुल आसान हो जाएगा, बिना फटे आप पराठे को बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं मेरे तरीके से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक कप पोहा है, ये नॉर्मल पोहा जो हम लोग घर में यूज करते हैं वही पोहा है। इसका पाउडर बना लेंगे, एकदम फाइन पाउडर बनाना है फ्रेंड्स। तो यही गोभी के पराठे का सीक्रेट तरीका है। आपने कभी नहीं पोहा डालकर बनाया होगा इस तरीके से, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसको साइड रख देते हैं। यहाँ पर कुछ मसाला तैयार कर लेते हैं पराठे के लिए। तो एक चम्मच भुना जीरा है, एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया है जिसको रोस्ट कर ली हूँ, दो लाल मिर्च, आठ से दस काली मिर्च है, एक चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच अजवाइन है। अजवाइन का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है तो आप ज़रूर डालना। आधा चम्मच काला नमक। सारे चीज़ को पीस लेंगे, इसका फाइन पाउडर बनाना है। तो फ्रेंड्स, ये पत्ता गोभी का मसाला जो है, सॉरी पराठे के लिए मसाला जो है, ये सीक्रेट मसाला है, बहुत ही स्वादिष्ट इसमें लगता है। पराठे में चार चांद लगा देगा ये मसाला। तो इस मसाले को आप ज़रूर बना करके इसमें ऐड करिएगा। और यहाँ पर 500 ग्राम पत्ता गोभी है, इसको बारीक बारीक नहीं काटे हैं, नॉर्मल जैसे सब्जी के लिए हम लोग काटते हैं वैसे उतना ही पतला काटे हैं। और एक प्याज है, इसे भी लच्छे में काट लिए हैं, पतले पतले लंबे स्लाइस में ही काटे हैं, इसे भी बहुत बारीक नहीं काटे हैं। उसके बाद एक चम्मच कसूरी मेथी, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। उसके बाद जो मसाला पीस कर रखे हैं उसको भी ऐड कर देंगे। तीन हरी मिर्च, आठ से दस लहसुन, एक इंच अदरक का टुकड़ा है, सारे को दरदरा कूट लिए हैं। आप चाहें तो काट कर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं दरदरा थोड़ा सा आज कूट करके ही डाली हूँ। एक चम्मच नमक या स्वादानुसार नमक, आप जैसा नमक खाना पसंद करते हैं उतना डाल सकते हैं। सारे चीज़ को अच्छी तरह से मिला देंगे। और फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं सारे चीज़ मिलाने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी रिलीज होगा। तो इसको आज पानी को हमें निकालना नहीं है, पराठे को हेल्दी बनाना है, तो इसलिए सारे चीज़ को मिला करके इसको थोड़ा सा साइड रख देंगे ताकि सब्जी जो भी पानी है अपना रिलीज कर दे पत्ता गोभी, इसीलिए नमक भी डाल दी हूँ। तब तक डो तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर दो कप गेहूं का आटा है आधा चम्मच नमक है, एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है इस पराठे में, तो आटे में आप ज़रूर डालें अगर आपके पास हो तो। सारे चीज़ को मिला देंगे। और फ्रेंड्स, आज घी तेल से आज मोयन नहीं देंगे, आज दूध से आटा गूँथेंगे। तो एकदम नया तरीका है फ्रेंड्स, दूध से आटा गूँथ कर आप बनाएंगे पराठे को तो बहुत ही सुपर सॉफ्ट बनेगा और खाने में भी टेस्टी लगेगा। तो थोड़ा-थोड़ा दूध करके इसमें डालेंगे। ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर का दूध है, लेकिन पहले से उबला हुआ है। तो यहाँ पर सेमी सॉफ्ट डो लगाना है। थोड़ा सा भरवा पराठा के लिए कोई भी किसी भी चीज़ का भरवा पराठा हो तो उसके लिए थोड़ा सॉफ्ट आटा ही लगाया जाता है। तो यहाँ पे एकदम सॉफ्ट आटा लगकर तैयार है। इसे ढक करके 20 मिनट के लिए साइड रखेंगे ताकि तब तक ये सेट हो जाएगा अच्छी तरह से आटा। तो यहाँ पर पत्ता गोभी भी अपना पानी रिलीज कर दी है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि नरम हो गई है 15-20 मिनट में। और इसमें से देख सकते हैं कि पानी निकल रहा है, लेकिन पानी को निकालेंगे नहीं, जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि पराठे को हेल्दी बना रही हूँ और नए तरीके से बना रही हूँ। तो ये बहुत ही सीक्रेट तरीका है। बारीक कटा हुआ धनिया और पोहा वाला पाउडर फ्रेंड्स इसी में मिला देंगे ताकि जितना भी पत्ता गोभी का पानी छूटा हुआ है, रिलीज हुआ है, वो ये एब्जॉर्ब कर लेगा और आपको पराठे बनाने में थोड़ी भी दिक्कत नहीं होगी, न फटेगा न टूटेगा बेलते टाइम आपका पराठा। तो इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत एकदम नया तरीका है। मैं इसी तरीके से बनाती हूँ तो सोची हूँ कि आपके साथ भी ये रेसिपी शेयर कर दूँ। बहुत ही इजीली बन जाता है, थोड़ा भी दिक्कत नहीं होता है। और एक छोटे-छोटे बॉल्स बना देंगे स्टफिंग के, तो थोड़ा सा स्टफिंग करने में आपको आसानी होगी। तो सारे बॉल्स बनकर तैयार हो चुके हैं और यहाँ पर 15 से 20 मिनट आटा भी रेस्ट कर लिया है, अच्छा सॉफ्ट हो गया आटा। थोड़ा सा इसको मसल लेंगे ताकि थोड़ा सा और सॉफ्ट और स्मूथ हो जाए। तो इसमें से लेंगे थोड़ा सा पोर्शन आटा का। आप जितना बड़ा पराठा बनाना पसंद करते हैं उस हिसाब से इसमें से आटे का पोर्शन लें। थोड़ा सा मुझे बड़ा बड़ा पराठा ही पसंद है और उसमें स्टफिंग भी बहुत ज़्यादा भरती हूँ, तो इसलिए थोड़ा सा आटा ज़्यादा ली हूँ। इसको थोड़ा सा बेल लेंगे ताकि स्टफिंग करने में आसानी होगी। तो यहाँ पर थोड़ा सा नीचे से ऊपर की तरफ ले जाते हुए, दबाते हुए, ऊपर बढ़ाते हुए थोड़ा सा स्टफिंग अगर लगे कि ऊपर आ रही है, थोड़ा सा अंगुली से उसको दबा देंगे। और आप स्टफिंग जिस तरीके से भी करना पसंद करते हैं कर सकते हैं। हर लोग की स्टाइल अलग होती है, तो मैं इसी तरीके से करती हूँ और बिल्कुल भी पराठा फटता नहीं है, बहुत ही अच्छा बनता है पराठा। थोड़ा सा इसको दबा देंगे और आटा, सूखा आटा लगा करके इसकी थोड़ा सा चपटा सा लोई बना देंगे ताकि बेलने में आसानी होगी। और थोड़ा सा प्रेस कर देंगे हथेली से। और इसको हल्के हाथ से बेलना है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा नहीं इस पे दबाव देना है, नहीं तो पराठा फट जाएगा। तो कोई भी स्टफिंग वाला पराठा हो, भरवा पराठा, तो उसको थोड़ा सा हल्के हाथ से ही बेला जाता है। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक पराठा बेल कर तैयार हो गया है।
अब इसको सेक लेंगे। चलते हैं गैस के साइड और थोड़ा भी पराठा फटा हुआ नहीं है, आपके सामने है पराठा। तवा यहाँ पर गर्म होने के लिए पहले से रख दिए थे, इस पर डाल देंगे। थोड़ी देर बाद एक साइड से सिक जाएगा, इसको पलट देंगे। और यहाँ पर थोड़ा सा तेल डाल करके इसको सेकेंगे। आप चाहें तो बटर घी के साथ भी पराठे को सेक सकते हैं, लेकिन तो यहाँ पर मैं आज तेल का यूज कर रही हूँ। तो दोनों तरफ से इसको सेकेंगे अलटते पलटते गोल्डन ब्राउन होने तक या कलर आने तक। और गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम है तो मीडियम फ्लेम पर ही इसे तलेंगे तो अच्छा होगा। हाई फ्लेम कर देंगे तो पराठा ऊपर से कलर आ जाएगा, लेकिन नीचे से कच्चा रह जाएगा, इसलिए मीडियम फ्लेम पर ही सेकें पराठे को। और फ्रेंड्स देख सकते हैं कि एकदम फूला फूला पराठा बन रहा है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं कि बहुत ही प्यारा आया हुआ है। और फ्रेंड्स मेरी आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और फ्रेंड्स देख सकते हैं कि एक एक पराठा फूला हुआ बना है, कोई ऐसा पराठा नहीं है जो फूला ना हो। तो इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बनाइएगा, मेरे तरीके से एक बार बना लेंगे तो आप इसके दीवाने हो जाएंगे, बार-बार बनाना पसंद करेंगे। इसे बच्चों के टिफ़िन, ऑफिस के टिफ़िन में भी आप दे सकते हैं। बहुत ही सबको पसंद आने वाला है और बहुत ही सॉफ्ट बना हुआ है, जैसा कि देख सकते हैं सॉफ्ट पराठा नहीं रहता तो ये टूट जाता तुरंत, मोड़ने के बाद भी ये टूट नहीं रहा है। बहुत ही सुपर सॉफ्ट और टेस्टी पराठा बनकर तैयार हुआ है। इसे तीखी चटनी, मीठी चटनी किसी के साथ भी आप इंजॉय कर सकते हैं। और स्टफिंग देख सकते हैं कि एकदम साइड साइड भी गई है। मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी, इसके बाद आपको कौन सी रेसिपी चाहिए, मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।